दोस्तों रेकॉर्ड काइम किया है कि कोईट से बहुत बड़ डेलेगेशन है इज़ार कर रहे हैं कि टीडी एपी के चेर्मेंट से बात हो जाएं आप देख सकते हैं कि सारे विजनस्मेनिया खड़े हैं यह वो मुल्क है जहां पाकिस्तान का वीजा बंद है इनकी कोशेश है कि हमारा सॉफट इमेज दिखाया जाए इस सॉफट इमेज कैसे दिखाया इसके लिए मैं एंके साथ हूँ चुके मैं अपने मुल से महबबत करता हूँ I love my country, आप भी जाकिये और पाक्सान से महबबत कीजे मैं जगाउगा We have experienced a very good thing. What we have seen in the TVs, it's literally, you can say, all lies. We didn't find anything. The media delivered a very bad message about Pakistan. Even all my friends, when I told them that I'm going to Pakistan, they say, oh, be careful, it's dangerous, blah, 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 you know, all that talking. But when I first came, I mean, here, I'm shocked, actually. Pakistan is a really great country and very good people and, you know, everything is wonderful over here. Time frame, always, always we destroy a lot of business which we try to get from Pakistan for the countries, but time frame, destroy it. I'm very proud to mention that Khoit is the only country at this point in time who has brought the biggest delegation. We have multiple people, even in Arabs, you know, we have a variety of Lebanese and Egyptians and Khoitis. And this is the first time which is very unique that Khoiti business women have visited Pakistan. And we will do that. I don't. तश्कील दी है खुदारा ऐसे लोगों के जजबात को तक्वीए दीजिए इनकी तक्वीए देने से मैं पूरी जिम्मेदारी से ये कह रहा हूं कि पाकिस्तान की एकॉनमी को बहुत फाइदा होगा अच्छा रजासाब आप इतना बड़ा डेलिगेशन लेकर आए रिकॉर्ड काइम कर दिया रिकॉर्ड तो बहुत लोगों तफ़री के लिए बनाते हैं लेकिन मुझे यकीन आपने तफ़री के लिए रिकॉर्ड नहीं बनाया है ये जो अरफजा है और ये जो पाकिस्तानी बिसनस्wen पाकिस्ताना है दुबारा इतना कुछ पढ़ते रहे हैं लोग टी वी पर आता रहा है टू फ़र सेवन उनको फिक हीट होती है करी रेडियो से ते कही टीवी ता ही उसके साथ-साथ उसी लेवल पे हमारा एक मकसद जिसके लिए हम कोईत में भी बहुत काम कर रहे हैं कि पाकिसान के इमेज को उसके ये जो मौझूदा सिनेरियो बना हुआ है उसे बहटा कि एक सौफ्ट इमेज जो पाकिसान का है उसको उजागर करना उसके हवाले से सर अरप्स के लिए जो के मैं अरप्स के साथ ज्यादा कम्मिनकेशन में रहता हूँ उनकी जबान जानने की वज़ा से तो अकसर ने मुझे से ये कहा कि ये जो सिनेरियो हम देख रहे हैं ये तो बिल्कुल पाकिस्तान नहीं था हमने टीवी की स्क्रीन पे पाकिस्तान को यादो बंदमाकों में देखा है या किसी टेंशन में देखा है अखबारों में जब भी पढ़ा है पाकिस्तान को किसी टेंशन में पढ़ा है अब हम ये देख रहे हैं कि हमने जो देखा जो सुना वो सब गलत था ये पाकिस्तान है जो आज हम देख रहे हैं और यकीन करें कि हम बहुत सारे दोस्तों ने ये कहा कि अब हम सिर्फ एक्सपो ही नहीं अब हम खुद आया करेंगे बिजनस करने के लिए हमें पता चल गया के पाकिस्तन क्या है तो ये एकदामात जो हैं ये मैं ये कहूंगा कि हमारी हमारी सता पे जो हम कर रहे हैं मुलक के लिए नहायत ही मुफिद है और लेट सी अरब्स का जब रवया चेंज हो गया कोईटी अरब्स का और कोईट के रहने वाले कहने लगे पाकिस्तान अची जगा है बिजनस के लिए तो वजिराजम सहाब, वजिराला सहाब, तमाम सुमों के वजिराला साहबान, मिनिस्टर फो ट्रेड, आप सब थोड़े से कान खोल लीजे, तेल डाल लीजे कान में एक दफार के इंका पस्पेक्टिफ चेंज हुआ है बुलाये जथों के जथे, और दिखाये मेरा प्यारा खुबसूरत पाकिस्तान करीजिए मेरा जड़ाया मिन एक घरण रया फिल्ड करता थार प्यासिए, आप समया अम्या प्यासिर उतक बिराणिए, जो यूज दो भाकिस्तान अवानिसान अल्स्तान, फो बुलीन आप कर लिए इंका दो, तो आपिस्टान, चो पह प्याँ में आपिए, प्यू़न लाँ प्नान अजाना कंट्स प्कार्ण्ट मेनां के ठुर्टत मिन में जानल सो अनव में हो अजएता, हृरी डानल ने भी कोंट इस जानल चांग मे जानल वी क्या ई 캌 द kwalवर कत रहने की trzy numéro से देल प्रेश and Pakistan you just need to appreciate time and stick to it in order to proceed forward being punctual is the best thing, that's a great advice, that's a great word of advice okay, by implying mashallah you get it, explicitly let me say that Pakistan mashallah has all natural resources Allah blessed it with it, has the good mind and mentality of a great people and the good heritage with Islam you can do much more than what you've done, inshallah one day we will see you in technology and high industry as well as the atomic energy in the first rank and for a peaceful usage and may Allah inshallah protect all Pakistan and Pakistani and we will see it develop in the progress, inshallah, inshallah thank you so much and thank you for the best advice till yet that Pakistanis should become punctual because if a nation becomes punctual then everything will come into order, I agree with you, thank you and honestly this is what we need to make business and to make the world respect Pakistan and our region let me give you a compliment from the bottom of my heart and from my nation that you are the prettiest prettiest lady around